Hello everyone, welcome to my channel. और आज मैं आपको अपनी टाइगर ऑस्कर का अपडेट देने वाला हूं कि कैसे मैंने इसे ठीक किया और कैसे ये इसको प्रॉब्लम हो चुकी थी और क्या रीज़न था, वो सब मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। देख सकते हैं मेरी ऑस्कर कितना ज़्यादा एक्टिव हो चुकी है। और कुछ दिन पहले ही मैंने वीडियो डाली थी कि ये ऑस्कर उठ भी नहीं रही थी अपनी जगह से, मैं कितना हिला रहा था इसे, फिर भी नहीं उठ रही थी। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा एक्टिव हो चुकी है, वापस ये एक्टिव हो चुकी है। और मछली को वैसे कुछ हुआ नहीं था, बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम थी जो कि हर एक फ़िश कीपर को होती है और हर जो भी ऑस्कर पालता है, जो भी कोई भी मछली पालता है उसे हो भी सकती है, लेकिन ऑस्कर में ज़्यादा देखने को मिलता है क्योंकि ऑस्कर बहुत ज़्यादा एक्टिव होती हैं और बहुत ही ज़्यादा कम बीमार पड़ती हैं। तो इस वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं कि मेरी ऑस्कर को क्या हो गया, क्या हो गया करके। नहीं तो ये गोल्ड फिश में भी ये बीमारी होती है और ये बीमारी भी नहीं कह सकते इसे, ये सिर्फ स्ट्रेस की वजह से होता है। और ये स्ट्रेस किस चीज़ का था मैं आपको आज वीडियो में बताने वाला हूँ पूरा। तो चैनल पर नए हैं तो आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और ऐसी क्योंकि मैं मज़ेदार कंटेंट लाता रहता हूँ। तो देख सकते हैं, सबसे पहले आपको टैंक का अपडेट देता हूँ क्योंकि बहुत दिन से इसकी अपडेट आ नहीं रही थी हमारे पास। तो देख सकते हैं ये हमारा टैंक है, बहुत ज़्यादा सुंदर दिखता है और देख सकते हैं कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है ये। और मैं आपको एक और अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारी ये है, क्या नाम है भूल गया मैं इसका नाम, ये जो हमारी पैरेट है, बहुत बड़ी पैरेट है, देख सकते हैं। और ये मेरे को लग रहा है कि एग ले करने वाली है क्योंकि ये अपने लिए जगह बना चुकी है यहाँ पे। और आप इसके पीछे ट्यूब देख सकते हैं, ये देखिए, इस ट्यूब का मतलब होता है कि ये अंडे देने वाली है ये, और शायद ये है, ये इसका पेयर है। तो दोनों अंडे देते हैं यहाँ पे और इनको बहुत ज़्यादा अभी एग्रेसिव हो चुके हैं, इस वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बहुत जल्दी एग ले कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हैं मछलियाँ, ब्यूटीफुल मछलियाँ। तो क्या पता हमें बहुत जल्द एक एग देखने को मिल जाए यहाँ पे, क्योंकि वो हैच तो होते नहीं है, वो बस अंडे देते हैं क्योंकि इनमें फर्टिलिटी बहुत ही ज़्यादा कम होती है, बहुत पुअर होती है, तो उसका कोई मतलब भी नहीं होता एग देने का। अरे यार ये बंद क्यों हो जाता है पता नहीं। मेरा जो ये फ़िल्टर है वो बार बार नीचे चले जाता है अपने आप, क्योंकि उसे उसका सक्शन ख़त्म हो गया कि क्या हो गया पता नहीं। देख सकते हैं हर बार कुछ देर में नीचे आ जाता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ऑस्कर को हुआ क्या था और मैंने कैसे ठीक किया उसे। तो सबसे पहली बात, जो हमारी ऑस्कर है उसे सिर्फ स्ट्रेस हुआ था बहुत हल्का सा, क्योंकि टेम्परेचर चेंज हुआ था बहुत ज़्यादा गंदा तरीके से, क्योंकि यहाँ शायद 10 डिग्री सेल्सियस हो चुका था। तो इस वजह से जो ऑस्कर है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ चुकी थी, क्योंकि इंस्टेंट हुआ था ये सब। वो दो दिन इतनी ज़्यादा ठंडी पड़ी थी और हर जगह ऐसा होता है, टेम्परेचर अप डाउन होता रहता है, और मैंने इसमें हीटर भी नहीं लगाया हुआ था। तो उस कारण से हमारी जो ऑस्कर को थोड़ा सा स्ट्रेस हो गया था और वो स्ट्रेस में नीचे बैठ जाती है और टेम्परेचर कम ज़्यादा होता है तो वो ऐसे करती है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और मैं तो काफ़ी डर गया था, मुझे तो पता भी नहीं था क्योंकि ये पहली बार हुआ था मेरे साथ।
तो देख सकते हैं अब तो बहुत बढ़िया हो चुकी है। और इसके लिए ट्रीटमेंट क्या क्या था मैं आपको बताता हूँ। कुछ नहीं करना था, एक हीटर था, देख सकते हैं हीटर को मैंने थर्टी डिग्री सेल्सियस में कर दिया था और उसके बाद मैंने फोर्टी परसेंट पानी चेंज किया। उसके बाद अब ऑटोमेटिकली हमारी जो बड़ी ऑस्कर है देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से घूमने लग गई। तो इनका ना ब्लैडर की प्रॉब्लम थी ना हमारे फूड की प्रॉब्लम थी, मुझे तो लग रहा था इस फूड की वजह से हुआ है, शायद उसको ब्लोटिंग वगैरह हो चुका था ऐसा मुझे लग रहा था, क्योंकि वो हैवी ब्रीदिंग कर रही थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। ये फूड अच्छा है, मैं खामा खाम इसको बोल रहा था कि मैं अब नहीं दूंगा, तो मैं आपको दे के भी दिखाऊंगा अभी आगे वीडियो पे। तो देख सकते हैं ये है मछली हमारी सही हो चुकी है, हीटर भी चल रहा है। तो अगर आपकी मछली ऐसे कर रही है तो आपको कुछ नहीं करना है, फोर्टी परसेंट पानी चेंज करना है, क्योंकि मेन रीज़न होता है कोई भी चीज़ का सिर्फ पानी। पानी का टेम्परेचर, पीएच, अमोनिया जो भी होता है, सिर्फ उसी से ही मछली को बीमार होती है और कोई प्रॉब्लम नहीं होती है ऐसी मछलियों को। देख सकते हैं आप अभी भी हैं इस टैंक की बॉस, इसका नाम बॉब है वैसे भी। तो देख सकते हैं ये है। और मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आपको वाटर चेंज करने चाहिए। जब भी आपको कोई फिशेस की प्रॉब्लम होती है तो आपको thirty to forty percent water change करना ही चाहिए। देखिए फिर गिर गया ये, क्या हो गया भाई इसके सक्शन को। तो मैं आपको बताता हूँ, फोर्टी परसेंट पानी चेंज करें और हीटर लगाएं। हीटर से मछलियों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता ही है, कुछ भी हो उनको हीटर देना ज़रूरी होता है। तो मैं वही किया और दो दिन में हमारी ऑस्कर, दोनों ऑस्कर, तीनों ऑस्कर, क्योंकि ये भी थोड़ी सी वैसे ही कर रही थी, तो मैं समझ चुका था कि सब प्रॉब्लम एक जैसे तो हो नहीं सकती, तो टेम्परेचर का ही खेल है। तो इसलिए मैंने सब सेट किया और बहुत बढ़िया तरीके से सब सही हो गया। देख सकते हैं टैंक क्या मस्त दिख रहा है भाई। अरे भाई मेरे को तू परेशान मत कर, बार बार गिर जा रहा है, इसे मुझे करना पड़ेगा ठीक। अभी मैं इसे लगाता हूँ जोर से। देख सकते हैं यहाँ पे बैठे हैं ऑस्कर्स, खड़े हैं, बैठे नहीं हैं। भाई रुक जाओ, ये गधो, ये काटने के लिए रेडी हैं ये। और ये ऑस्कर तो मुझे नहीं काटती, लेकिन ये जो पैरोट है बहुत ज़्यादा मुझे बम्प करती है, लेकिन कुछ नहीं होता उससे। तो देख सकते हैं अभी वो चिपक गया है, अब मुझे लगता है वो नहीं गिरेगा क्योंकि मैंने उसे ज़ोर से दबा दिया है। तो चलो मैं इसे फीडिंग देके दिखाता हूँ आपको कि ये कैसे फीड ले रही है, ले भी नहीं रही है कि क्या हो रहा है, सब आपको अपडेट देने वाला हूँ। तो चलो Hikari gold ready to food, चलो भाई। और उससे पहले यहाँ पे हमें एक बहुत बड़ी समस्या की सामना करना पड़ेगा। सबसे पहले हमें इसे बंद करना पड़ेगा, बैंग। ओ भाई कुछ नहीं हुआ। तो उसे बंद कर दिया क्योंकि वो हमारे सम्प एरिया में जाता है पूरा पानी और खाना भी, तो बहुत दिक्कत होती है, फिर वही अमोनिया क्रिएट करता है बहुत ज़्यादा। तो इस वजह से मैं बंद कर देता हूँ आजकल। और ये देखिए ये बुलबुले को भी बंद कर देते हैं, इस बुलबुले का पाइप शायद ये है। तो अब देखिए कितना ज़्यादा सन्नाटा हो जाता है हमारे रूम में अगर ये सब नहीं चलता तो। तो चलो फूड देते हैं। ओ भाई रुक जाओ, टी, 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 टी।
ये देखो, अब आपको क्लियर दिखेगा। ये देखिए फूड है, फूड तो बढ़िया है भाई। मेरे को तो लग रहा था कि फूड की वजह से कोई दिक्कत हो गई, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था, सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर का था ये। और आप लोग बिल्कुल भी घबराए ना, क्योंकि ये फ़िश बहुत ज़्यादा हेल्दी है और बहुत ज़्यादा एक्टिव है और इन्हें कुछ होता भी नहीं है। तो देखिए फूड, देखो भाई कौन बोल रहा था मेरी ऑस्कर को कुछ हो गया है, देख सकते हैं साफ आपको दिख रहा है। ये है भाई खतरनाक ऑस्कर। ओ भाई बहुत ज़्यादा सही। और ये फूड तो बहुत कम है, अभी तो मैं अभी और देने वाला हूँ। देख सकते हैं कितना ज़्यादा मस्त तरीके से खा रही है खाना इन लोग। वाह वाह भाई जल्दी खा लो। ये देखो, ये देखो ऑस्कर को दिखाता हूँ भाई, क्या फीडिंग ले रही है भाई। अब देखो कितना बड़ा है ये आज, मतलब फोर इयर्स हो चुके हैं मछलियों को। और बहुत ये पहली बार हुआ जो मेरे साथ आज देखने को मिला ऑस्कर के साथ। ये नीचे बैठ रही है, लेकिन देख सकते हैं वापस ठीक हो गई है। और कितना ज़्यादा बढ़िया इसका कलर है, क्या बताऊँ यार, मज़ा आ गया मुझे देख के। और ठीक करने के बाद मुझे जो सेटिस्फेक्शन मिला भाई, मज़ा आ गया। तो आप लोग बिल्कुल टेंशन ना लें अगर आपकी मछली को कुछ भी ऐसा होता है तो। तो देखिए और थोड़ा सा फूड देते हैं। बैंग, ये देखो टॉप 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 करके पूरा खाती है भाई। देख सकते हैं आरटीसी के लिए अभी तक मैंने फूड नहीं लाया है। अगर कोई फूड है तो आप मुझे सजेस्ट करें ज़रूर, क्योंकि ये सिंगिंग पैलेट ही खाती है, ऊपर आती ही नहीं है। तो मैं इन्हें कभी-कभी अंडा दे देता हूँ, क्योंकि इसको भी देना ज़रूरी नहीं, तो ये बाकी फिश को खा जाएगी। तो कैसी लगी मेरी आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी ये वीडियो तो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। ये लो ऑस्कर।